हाय प्यारे बच्चों, very good evening to all of you. कैसे आप सब लोग? आ, जैसे आप सबको पता है कि हम लोग 11th क्लास का फर्स्ट यूनिट इंट्रोडक्टरी पढ़ रहे हैं और उसमें हमने basic forces के बारे में बात की थी। आ, हमारे पास चार किस्म की बेसिक फंडामेंटल फोर्सेस होती हैं, gravitation, electromagnetic, weak nuclear force and strong nuclear force. इन सभी फोर्सेस को हम लोग लेटर ऑन डिटेल में पढ़ेंगे, लेकिन आज हम लोग इनके ऊपर सिर्फ बेसिक आइडिया लेंगे क्योंकि हम लोग physics पढ़ने जा रहे हैं और हमें 11th क्लास और 12th क्लास में आ, दो बॉडी आपस में कैसे इंटरेक्ट कर सकती हैं उसके बारे में पढ़ना है। और बेसिक लेवल पे कि जहाँ से हम कह सकते हैं कि आ, मैटर जो एलिमेंट्री पार्टिकल स्टार्ट होते हैं वहाँ से लेके पूरे यूनिवर्स तक जो फोर्सेस वर्क करती हैं वो कैसे करते हैं, अगर हम बेसिक लेवल पे समझते हैं तो आगे हम लोग समझ जाएँगे, ठीक है। हालाँकि इस पे ऊपर स्टडी चल रही है कि हमें कोई एक ऐसी एक सिंगल थ्योरी हो जो पूरे यूनिवर्स को एक्सप्लेन कर दे। आ, वो अभी कंसेप्ट उस पर, जैसे हम लोग स्ट्रिंग थ्योरी जहाँ क्वांटम डॉट ग्रेविटेशन पे वर्क चल रहा है तो वो जल्दी ही हमें पता चल सकता है। लेकिन अभी तक जो basic forces हैं चार, उनमें से एक एक करके हम लोग स्टडी करते हैं। और क्योंकि 11th क्लास में gravitational force हमारे पास एक यूनिट भी है, तो आज हम लोग gravitational force को एज ए basic force के तौर पे पढ़ रहे हैं। तो देखते हैं कि हमारे पास जो ये gravitational force होती है ये क्या होती है। ये है हमारे पास gravitational force, जो ग्रेविटेशनल इंटरेक्शन, ये one of the fundamental interaction रहती है और ये कैसे वर्क करती है इसको हम लोग देखते हैं। हम लोग रिसर्च पे नहीं जाते कि कैसे बॉडी को मास एक्वायर होता है। हमने एक वीडियो में कहा भी था कि हमारे पास एक हिग्स फील्ड होता है, तो हिग्स फील्ड में जब पार्टिकल मूव करते हैं तो आ, वो पार्टिकल जितना इंटरेक्ट करता है उस फील्ड के साथ उतना ही मैसिव होता है। तो ये कभी लेटर ऑन पढ़ेंगे हम लोग। आज हम लोग ये देखते हैं कि कोई भी मास वाली बॉडी हो तो हम लोग क्या कहते हैं कि मास क्या होता है बॉडी का, कि किसी बॉडी में कितनी क्वांटिटी या कितना अमाउंट ऑफ सब्सटेंस कंटेन है वो उस बॉडी का मास रह, रहता है। और बॉडी की डेंसिटी कितनी है उसके अनुसार ही हम उसको उसकी बॉडी के वॉल्यूम को लेके डिफाइन कर पाते हैं कि बॉडी की डेंसिटी इतनी है, और जितनी डेंसिटी होगी बॉडी उतनी ज़्यादा मैसिव होगी, और जितनी मैसिव होगी उसमें ग्रेविटेशन इंटरेक्शन भी उतनी ज़्यादा रहती है। तो हम लोग देखते हैं, मान लो हमारे पास ये दो बॉडी हैं, ये दो बो बॉडी हैं जिनका मास है, इसका मास मान लो एम वन है, इसका मास मान लो एम टू है। ये दोनों बॉडी सेंटर से सेपरेट हैं एक दूसरे से मान लो आर डिस्टेंस पे, तो gravitational force ऐसी फोर्स रहती है कि कोई भी दो मास बॉडी हो उनके बीच में रहती है। तो कोई दो मास बॉडी हैं, वो दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट करती हैं, जिस फोर्स के साथ वो अट्रैक्ट करती हैं उसे gravitational force कहते हैं। और ऐसा क्या होता है कि एक बॉडी दूसरी बॉडी को जब अट्रैक्ट कर रही है तो उनमें जो मैसेंजर पार्टिकल है जो उनको अट्रैक्ट करने के लिए कहता है या एक्सचेंज पार्टिकल है, वो ग्रेविटॉन होता है। अभी ये ग्रेविटॉन हिपोथेटिकल पार्टिकल है, आ, लेकिन इसके ऊपर अभी वर्क चल रहा है। आ, आगे जाके हम जब ये ग्रेविटॉन अगर एग्जिस्टेंस में आता है, ऐसी जो हम हिपोथेटिकल कंसेप्ट को इंट्रोड्यूस करते हैं वो पूरा लॉजिक और रीजनिंग के ऊपर, सम लॉजिक के ऊपर बेस्ड रहता है, ठीक है। तो इसलिए ग्रेविटॉन पार्टिकल है ही। आ, अब वो कब हम उसको एक्सपेरिमेंटली वेरीफाई कर पाते हैं, जब प्रूव कर पाते हैं, ये बात की बात है। जैसे जैसे हमारे पास डिवाइसेस अच्छे आते जाएंगे तो हम इसको कर सकते हैं, ठीक है। तो मान लो ये मेरे पास दो बॉडी है ए एंड बी, दोनों मासिव बॉडी है, तो because of the exchange of graviton ये दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। तो दो मास बॉडी के बीच में जो अट्रैक्शन रहती है because of the exchange of graviton is called gravitational force. तो कोई पूछे कि हमारे पास एनी टू बॉडी है ना, एनी टू बॉडी हो, एनी टू बॉडी, कोई भी दो बॉडीज, एनी टू बॉडी बॉडीज हैं, any two bodies they interact, they interact. हम यहाँ इंटरेक्ट की बात करें तो इंटरेक्ट का मतलब है अट्रैक्शन, कि ये दोनों क्या करती हैं, एक दूसरे को अट्रैक्ट करती हैं। Any two bodies they interact और अट्रैक्ट ईच अदर, ठीक है, बाई ए फोर्स, एक फोर्स के साथ, which is called gravitational force, which is called gravitational force, उसको हम लोग gravitational force कहते हैं। इस फोर्स को हम लोग 11th class में ही डिटेल में पढ़ेंगे, जैसे हम लोग आगे जाएंगे ना तो ये हमारा एक यूनिट है gravitational force, वहाँ इसको डिटेल में पढ़ेंगे। ये दो बॉडी के बीच में ग्रेविटेशनल इंटरेक्शन है, एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रही हैं, कितनी फोर्स के साथ इंटरेक्ट कर रही हैं वो हमें, हमारे पास एक साइंटिस्ट है हमारे सर इसाक न्यूटन, उन्होंने हमें एक ला दिया जो पूरे यूनिवर्स में एप्लीकेबल है कि दो बॉडी अट्रैक्ट करती हैं, ये टेरेस्ट्रियल ज़मीन की बात नहीं है, पूरे यूनिवर्स में ये एप्लीकेबल है। और उन्होंने एक हमें ला दिया कि दो बॉडी जब अट्रैक्ट करती हैं तो कितनी फोर्स के साथ करती हैं, तो उन्हें क्या हम कहते हैं Newton's law of gravitation, Newton's law of gravitation. और ये जो है ये यूनिवर्सल लॉ है, ये पूरे यूनिवर्स में वर्क करता है। तो इस लॉ के अनुसार कि जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होती है, जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, force of attraction between two bodies, between two bodies is directly proportional to, is directly is directly proportional to product of their masses, product of their masses, यानी कि जितना उनके मासेस का प्रोडक्ट ज़्यादा होगा उतनी ही ज़्यादा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगी। And inversely proportional to, inversely proportional to square of the distance, square of the distance between them, between them from their centers, कि एक के सेंटर से लेके दूसरे के सेंटर्स तक जो डिस्टेंस है अगर वो जितनी ज़्यादा होगी तो हमारे पास फोर्स ऑफ इंटरेक्शन उतनी ही कम होगी by following inverse square law. ठीक है, इनवर्स स्क्वायर का लॉ का मतलब है कि अगर मैं उस डिस्टेंस को स्क्वायर कर दूं और रेसिप्रोकल कर दूं तो उतनी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। रेसिप्रोकल मतलब होता है कि डिवाइड कर दूं, अ, प्रोडक्ट ऑफ मास को डिवाइड बाई are square, तो हमारे पास उतनी gravitational force रहेगी। अगर मैं मैथमेटिकली बात करूं, इसको ऐसे समझेंगे कि force of attraction is directly proportional to product of their masses and is inversely proportional to square of distance between them, कि जितना ज़्यादा मास होगा प्रोडक्ट होगा दोनों मास का उतनी ज़्यादा फोर्स होगी, जितनी ज़्यादा डिस्टेंस होगी तो स्केयरली इन्वर्सली उतनी कम फोर्स होगी। ठीक है, अगर हम दोनों कंडीशनों को कंबाइन करें तो force is directly proportional to M one M two divide by R square. ये जनरलाइजेशन है कि ये लॉ जो है यूनिवर्सल है और पूरे यूनिवर्स में क्या है, ये एप्लीकेबल है। अगर इस लॉ को हम लोग प्रैक्टिकल फॉर्म में करें तो हम इसे कह सकते हैं कि जो फोर्स है is equal to G M one M two divide by R square. हमने कैपिटल एम से मेंशन किया तो capital M one and capital M two. ये जो जी होता है ये यूनिवर्सल, हाँ, यूनिवर्सल कांस्टेंट है ये, कि इसकी वैल्यू और ग्रेविटेशन यूनिवर्सल कांस्टेंट कहते हैं हम इसको, और इस जी की वैल्यू जो है वो six point six seven ten की minus eleven newton metre square पर के जी स्क्वायर के बराबर होती है और इसकी वैल्यू पूरे यूनिवर्स में कांस्टेंट रहती है। ये वैल्यू कैसे आती है, कितनी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जी रहती है, तो हम इसको यहाँ से समझ सकते हैं कि अगर मेरे पास जो फोर्स है, अ, हम ये ऐसा कह सकते हैं कि अगर मेरे पास एक के जी का मास ये है और दूसरा ये ए बॉडी है, ये बी बॉडी है, ये भी एक के जी का मास है और सेपरेट हो रखे हैं ये वन मीटर से, तो तब हमारे पास जो जी है ये एफ के बराबर होगी। हम कह सकते हैं कि हमारे पास जब ये दोनों यूनिट मास हों और ये यूनिट मास जो है सेपरेट हों यूनिट डिस्टेंस से, तो तब जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होती है इन दोनों मास के बीच में वो ये ग्रेविटेशन कांस्टेंट होती है और ये इसकी इतनी वैल्यू होती है। ठीक है, तो हम लोग अब ये मान सकते हैं कि कोई भी दो मटेरियल बॉडी होंगी तो वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं एक फोर्स के साथ, जिसको हम लोग gravitational force कहते हैं। और क्यों होती है वो? क्योंकि दोनों बॉडी के बीच में ग्रेविटॉन एक्सचेंज होते हैं जिससे उनमें इंटरेक्शन डेवलप होती है।
ये जी क्यों आया? क्योंकि जब हम प्रैक्टिकल काम करते हैं तो हमारे पास बड़े सारे एरर रहते हैं। तो ये जब कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनलिटी का मतलब होता है कि जो दोनों इक्वल वैल्यू थी, तो जब हमने कैलकुलेशन किया था अगर कोई उसमें गड़बड़ हो तो ये उसको प्रोपोर्शनलिटी के एरर को मिनिमाइज कर देती है, ठीक है। तो अगर हम लोग, ये रहा हमारे पास की gravitational force होती है, अगर हम इसकी प्रॉपर्टी पढ़ें कि ये gravitational force होती कैसे है, तो ये चार पांच प्रॉपर्टी रहती है हमारे पास। देखो पहली बात ये है कि इसकी जो प्रॉपर्टी है कि ये जो gravitational force है चार basic force में से सबसे वीकेस्ट होती है, तो it is the weakest force, ये सबसे वीकेस्ट फोर्स है। दूसरा आ, ये अट्रैक्टिव इन नेचर होती है, ये रिपल्सिव कभी नहीं होती, ये हमेशा क्या रहती है, अट्रैक्टिव रहती है। तीसरा, ये इनवर्स स्केयर लॉ को फॉलो करती है, इनवर्स स्केयर लॉ को फॉलो करती है। तीसरा, चौथा, ये सेंट्रल फोर्स है, ये सेंट्रल फोर्स होती है। पांचवा, ये कंजर्वेटिव फोर्स है। अब ये सेंट्रल फोर्स क्या होती है कि एक बॉडी के सेंटर से दूसरे बॉडी के सेंटर में रहती है और सिमेट्रिकल रहती है, प्रेफरेंस का नहीं रहता इसमें पार्टिकल के प्रति कुछ। कंजर्वेटिव फोर्स का मतलब होता है कि अगर इस फोर्स से कोई काम किया जाए या ग्रेविटेशनल फील्ड के बीच में एक बॉडी को दूसरी पोजीशन पे ली जाए, तो वो जो फोर्स होगी, जो वर्क होगा, वो डिपेंड्स करता है इनिशियल एंड फाइनल पोजीशन के ऊपर। किस पास से हम लोग ले गए उस फोर्स को अप्लाई करके, जो उस फोर्स के बीच में वो मैटर नहीं करता। एक्सचेंज पार्टिकल जो है इसमें, एक्सचेंज पार्टिकल जो है वो ग्रेविटॉन होता है। ये अभी हिपोथेटिकल पार्टिकल है, लेकिन इसकी जो जानकारी है अगर हम उसको कंसीडर करें तभी हम लोग इसको gravitational force को प्रॉपरली एक्सप्लेन कर पाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है कि अगर क्या करें, आ, एक बॉडी है, ये दूसरी बॉडी है, इसके बाद तीसरी और बॉडी आ जाए, तो इन दोनों के बीच का जो ग्रेविटेशन अट्रैक्शन था वो चेंज नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि इस बॉडी के आने से जो ग्रेविटेशनल इफेक्ट होगा इन दोनों का मिलके हो सकता है, यानी कि इसके आने से हो सकता है इसमें ग्रेविटेशनल इफेक्ट बढ़ जाए, लेकिन जो इसका इफेक्ट इस पे था वो अभी भी उतना ही है, क्योंकि इनके बीच में इनफिनिट पार्टिकल से ये बना है, इनफिनिट पार्टिकल से ये बना है। तो हमारे पास जो नेट इफेक्ट होता है एक बॉडी का दूसरे के ऊपर, वो वेक्टर सम कहते हैं हम, vector sum of the addition of individual particles. जितने भी पार्टिकल हैं उन सब पार्टिकल को एक एक करके अगर हम ऐड करें तो वो जो वेक्टर सम आता है उसके बराबर रहेगी अट्रैक्शन। इसके आने से इसका इफेक्ट भी यहाँ होने लगेगा, लेकिन इसका जो इस पे इफेक्ट है वो उतना ही रहेगा, ठीक है। तो ये हमारे पास मेन पॉइंट्स हैं इसके कि gravitational force की क्या प्रॉपर्टीज़ हैं। एक और प्रॉपर्टी है इसकी आ, कि बिटवीन थर्ड बॉडी है तो चेंज नहीं होता। एक और प्रॉपर्टी है इसकी कि हमारे पास जो gravitational force है ये एक लॉन्ग रेंज फोर्स है, long long range force. Long range force का मतलब होता है कि न्यूक्लियस के बीच से लेके इनफाइनाइट डिस्टेंस तक एक बॉडी दूसरी बॉडी को इंटरेक्ट कर सकती है। तो ये रहे हमारे पास कि gravitational force है क्या, कि दो बॉडी मास के कारण जब इंटरेक्ट करती हैं because of the exchange of graviton particle, तो उनमें अट्रैक्शन रहती है। हमारा पूरा जो यूनिवर्स है वो जो वर्क कर रहा है वो because of this gravitation force है। वो लेटर ऑन पढ़ेंगे कि ये वीकेस्ट फोर्स होने के बावजूद भी, क्योंकि हमें पता है सारे पार्टिकल जो हैं इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन से बने होते हैं और वहाँ पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स वर्क करती है जो इससे काफ़ी स्ट्रांग रहती है, टेन की थर्टी सिक्स टाइम स्ट्रांग रहती है कि वो तो पूरे यूनिवर्स को कंट्रोल करने के लिए इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स क्यों नहीं है, ये फोर्स क्यों है, हम वहाँ देखेंगे। मोटे तौर पे हम कह सकते हैं कि वो being negative and positive charge होने के कारण ओवरऑल बॉडी का नेट इफेक्ट क्या हो जाता है, जीरो हो जाती है, बॉडी न्यूट्रल हो जाती है। लेकिन इसका जो होता है, एक पार्टिकल इसको खींचेगा, एक पार्टिकल उसको खींचेगा, तो ऐसे जब सभी पार्टिकल कलेक्टिवली खींचेंगे तो इनका इफेक्ट जो है बहुत बड़ा हो जाता है, इसलिए पूरे यूनिवर्स को कंट्रोल कर पाती हैं। ये रही थोड़ी बेसिक प्रॉपर्टी थी इसकी। उसके बाद है हमारे पास, उसके बाद है हमारे हमारे पास कि एविडेंसेस कहाँ की, हम ये कैसे मान लें कि जो gravitational force होती है, कि एविडेंसेस कहाँ पे है हमारे पास, कि हम लोग कैसे मान लें कि gravitational force होती है। ठीक है जी। तो सबसे पहली बात यह है कि आ, हम तुम सब लोग, हम लोग ज़मीन के ऊपर हैं और हम लोग जंप भी लगाते हैं तब भी ज़मीन पे वापस आ सकते हैं। इससे मेरी मास बॉडी को ग्रेविटेशन, अर्थ की जो ग्रेविटी है वो खींच रही है, तो इसका मतलब कि ये लाइव एग्जाम्पल है कि gravitational force होती है कि ऑल दी बॉडी जो है, all the bodies on the surface of earth, on the surface of earth जो है is due to gravitational force, is due to gravitational force. दूसरी बात देखो, हमारे पास सन है, सन के इर्द गिर्द प्लेनेट घूम रहे हैं और हमारे अर्थ प्लेनेट के इर्द गिर्द मून घूम रहा है। क्यों घूम रहा है? Because of gravitation force. तो इसका मतलब हम लोग कहते हैं कि जो रेवोल्यूशन है, रेवोल्यूशन और जो रोटेशन है, और rotation of heavenly bodies, heavenly bodies जो है is also due to, is also due to gravitational force. फिर हमने इसका टेक्नोलॉजी बनाया कि हम खुद सैटेलाइट को अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड में भेजते हैं, तो जो हमारे एंथ्रोपोजेनिक जिसे हम आर्टिफिशियल सैटेलाइट कहते हैं वो पृथ्वी के इर्द गिर्द घूमते रहते हैं। तो इसका मतलब है कि जो हमने सोचा था वैसे हमने टेक्नोलॉजी में करके दिखाया। तो इसका मतलब gravitational force है कि जो रेवोल्यूशन होती है, revolution of satellite, artificial satellite जो है around the earth, around the Earth और अदर हेवनली बॉडीज, जहाँ और जो हेवनली बॉडीज़ हैं जो हमने बनाया वो ऐसा वर्क कर रहे हैं gravitational force से, तो इसका मतलब वो है हमारे पास। आ, हमारे पास जो है जो एटमॉस्फेयर है हमारा, एटमॉस्फेयर, एटमॉस्फेयर ऑफ अर्थ जो है is also, is also due to gravitational force, is also due to gravitational force. और देखो ये हमारे पास पृथ्वी है, हमें पता मेजोरिटी ऑफ जो ओशन है वो यहाँ पे है इसके सरफेस के ऊपर। अब ये स्पेस में जो, आ, नीचे की तरफ ना होके अर्थ ने अपनी तरफ खींच रखे हैं, है कि नहीं, तो जितना भी हमारा ओशन है वो पृथ्वी ने अपनी तरफ खींच रखा है, तो it's also because of a gravitational force. हम ये भी कहेंगे कि जो ओशन है, oceans on the surface of earth, surface of earth जो है is also due to, is also due to gravitational force. तो ये सारी बातें हमें बताती हैं कि वाकई gravitational force है। तो ये बेसिक लेवल पे थी, जब हम इस यूनिट को स्टडी करेंगे तब हम काफ़ी डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। Thank you for watching, subscribe my channel Gurdeep Hindustani. अ, कल हम फिर एक, अ, नई फोर्स के साथ, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स के साथ आएंगे। तब तक शुभ रात्रि, एंजॉय करो, खूब पढ़ो। Thank you.